सो, मेरी जान कैसे हो? तो आज यार मैं तुम्हारे लिए एक ऐसी फिल्म लेकर आ चुका हूँ जिसको सुनने के बाद यार तुम्हारा एक बार तो मन करेगा यार भाई देखनी तो बनती है। और ये एक बायोपिक है। सो ये जो बायोपिक है ये है Jonathan Larson के ऊपर, जो कि अमेरिकन कंपोजर, जो कि गाने लिखते हैं, और इस किरदार को निभाया है Andrew Garfield ने, जो कि अमेजिंग स्पाइडरमैन का जो हीरो था ना, उसी एक्टर ने भाई इस फिल्म में उनकी बायोपिक में जो रोल निभाया है, मतलब बिल्कुल एक साइकिक होता है ना, बिल्कुल एक ऐसा भाई परफॉर्मेंस उसकी यार हैट्स ऑफ। मुझे उसकी परफॉर्मेंस देख के तो मैं ये कह सकता हूँ कि उसकी लाइफ की ये, अगर उसकी लाइफ की फर्स्ट बायोपिक है उसने बनाई हो तो ये अमेजिंग ही नहीं भाई, ये टॉप ऑफ द वर्ल्ड है। क्योंकि इसको देख के यार मुझे इस एक्टर के लिए रिस्पेक्ट होता है ना, एक मीटर होता है, फट चुका है उसका, तो ऐसी एक्टिंग करी है इस बंदे ने, पता है। सो आओ यार फिर हम बात कर लेते हैं Jonathan Larson के बारे में। यार ये अमेरिका में रहता था, ये एक नौजवान लड़का जो कि 20-22 साल में, जिसका भाई शौक था गाने लिखने का, ये हर चीज़ में धुन ढूंढ के भाई गाने बनाने चालू कर देता था। मतलब टैलेंट तो था ही, या तो तुम गॉड गिफ्टेड मान सकते हो यार ऐसे बच्चे, क्योंकि हर चीज़ में अपने काम को होता है ना निकाल देते हैं हर चीज़ के अंदर, हर सिचुएशन में। रोना हो शायद से रोने के ऊपर कोई धुन बना देता है, हंसना हो हंसी के ऊपर, पार्टी हो पार्टी पे भाई कोई धुन, मतलब इसका दिमाग तो ऐसा लग चलता था भाई अंदर ही पूरा म्यूजिशियन इंजीनियर है इसका दिमाग के अंदर भाई कंप्यूटर था, गाने कंपोज करने लग जाता था भाई दिमाग के अंदर इतना भाई। अब इसके बारे में यार तुमने तारीफें तो सुन ली होंगी, कितना गॉड गिफ्टेड था, टैलेंटेड था। अब तुम सोचोगे सक्सेसफुल भी होगा, अब तुम सोचोगे यार ये तो सक्सेसफुल भी होगा, कामयाब है ना, लेकिन नहीं यार, ये स्ट्रगल कर रहा था। ये आठ साल इसने पता है स्ट्रगल किया है, बाईस की उम्र से लेके मतलब बीस की उम्र से सत्ताईस अट्ठाईस की उम्र तक बेचारा ये स्ट्रगल कर रहा था। ये गाने लिखता था, जाता था, इसके गाने रिजेक्ट होते थे, सारे इसको भगा देते थे। बेचारा आठ साल तक इसने स्ट्रगल किया है भाई, जाना, प्रोड्यूसरों को गाने सुनाना, मना कर देना, लेकिन भाई बंदा हार नहीं माना बंदे ने। बहुत अच्छी ये चीज़ थी इस बंदे की। बजाय इसके साथ के जो इसके दोस्त होते थे वो सारे भाई किसी कंपनी में एमएनसी में काम करते हैं, बीएमडब्ल्यू गाड़ियाँ चला रहे हैं, घर ले रहे हैं। अपना ये हीरो भाई वेटर, पार्ट टाइम वेटर की जॉब करता है और गाने लिखता है। फिर भाई सात साल तक इसने ये चीज़ करी है, सॉरी आठ साल तक, मतलब मतलब आठ साल भाई, आठ साल, मतलब बोलने में कितना आसान लगता है ना, एक सेकंड में बोल देते हैं आठ साल, लेकिन आठ साल के अंदर भाई कितने दिन होते हैं इसने जो स्ट्रगल किया है, दो हज़ार नौ सौ बीस दिन। भाई आसान बात नहीं होती एक सपने के लिए इतने एफर्ट्स करना, इस फिल्म में तुम्हें देखने को मिलेगा। और सुनो भाई, जब तुम ये फिल्म देखने बैठोगे ना, तुम आधा घंटा भाई तुम्हें स्टोरी ऊपर से जाएगी, क्योंकि भाई ये जो फिल्मों में पोइट्री करता रहता है, मतलब फिल्म में ज़्यादातर फिल्म में इसकी पोइट्री ही सुना रखी है फिल्म में। हाँ, अपनी बायोपिक साइड में पोइट्री भी चल रही है इस फिल्म में, ये बहुत खास बात थी इस फिल्म की। और जब इसकी पोइट्री को तुम ध्यान से सुनोगे, मतलब होते हैं ना जो शायरों के लफ्ज़ होते हैं, उसको अगर तुम गौर फरमाओगे तो उनके कितने मतलब निकलते हैं। और कैसे इसने जो अपने पास्ट में भाई जो आठ आठ साल में इसने जो अपने घर बैठे बैठे जो पोइट्री लिखी है भाई, जो स्ट्रगल कर रहा था उस टाइम पे, कैसे ये लिख लिख के उसके बाद ये फिल्म में जो पोइट्री बता रहे हैं, गा रहे हैं, ये भी तुम्हें देखने को मिलेगा। यार इस फिल्म को देख के मैं बोलूँगा कि अपना हीरो है ना किसी सुदामा से कम नहीं था भाई, कुछ भी नहीं था इस पे। इस पे बंदी थी एक, वो भी इसको छोड़ के चली गई थी, क्योंकि उस बंदी को भी पता चल गया था ये अपने काम को तो नहीं छोड़ेगा मेरे लिए, मतलब मैं उससे दूर हो जाऊंगी लेकिन इसको तब भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इसको इसके गाने इससे दूर हो जाए ये दुनिया इधर की उधर कर देगा। तो इसकी बंदी को पता चल चुका था ये मेरे को छोड़ सकता है लेकिन अपने काम को नहीं छोड़ सकता, अपने म्यूज़िक को नहीं छोड़ पाएगा। तो ये अपनी बंदी भी खो देता है अपने काम के चक्कर में, अपने करियर के चक्कर में। और इसका एक दोस्त होता है, जिगरी होता है ना, एक जिगरी सबका यार होता है, ये उसको भी खो देता है क्योंकि इसके दोस्त को एचआईवी होता है, वो भी यार भगवान को प्यारा हो जाता है। और हमारा हीरो भाई इतना ज़्यादा टैलेंटेड होता है ना, ये उस दुख को उठा के उसको रिदम में कन्वर्ट करके, गाने में कन्वर्ट करके लोगों को सुना देता है, और वो लोगों को इतना पसंद आता है ना। ये भी एक आर्ट है यार, क्या आर्टिस्ट है। सो, फिर हम बात करते हैं इस मूवी का टिकटॉक बूम नाम कैसे पड़ा। देखो टिकटॉक बूम थी, इसकी एक एल्बम आई थी जहां से हमारा हीरो हाईलाइटेड होना चालू हुआ था, चालू हुआ था सॉरी फेमस होना चालू हुआ था, लोगों तक पहुंचने चली गई थी कि इसकी एक एल्बम आई है टिकटॉक बूम करके। और फिर उसके बाद इसकी एक और सुपरहिट एल्बम आई थी जिसका नाम था रेंट, जो कि न्यूयॉर्क में ब्रॉडवे में चली थी बारह सालों तक। बारह साल यार, मतलब शोले जैसी हो गई, मतलब बारह साल तक चलती रही वहाँ पे। ये इतना हिट गई थी इसकी वो एल्बम, लेकिन इसने डिसकंटिन्यू कर दी थी उसी वजह से। और फिर ये इसकी उम्र जब होगी तीस बत्तीस साल की, हाँ, और उम्र से याद आया इस फिल्म में यार ये एक चीज़ बोलता है अपने दोस्त को, बोलता है यार मैं सत्ताईस का हो गया हूँ, मैं अभी तक बर्तन मांज रहा हूँ, वेटर का काम कर रहा हूँ, यार आठ साल से मैं घिस रहा हूँ, गाने लिख रहा हूँ, मैं कब कामयाब हूँगा। तब इसका दोस्त इसको क्या बोलता है ये सुनो।
था। तुम्हें पता है न्यूयॉर्क सिटी में कितने मामूली एक्टर्स हैं और तुम्हें पता है कितने Jonathan Larson हैं? बस एक।
तो फिर हम बात करते हैं इसके कंक्लूजन पे आते हैं भाई। अब ये फिल्म यार कैसी यार, क्या देखने वाली है या नहीं? तो मैं बोलूँगा यार देखो, ये एक बायोपिक के ऊपर है, एक ऐसे पागल कंपोजर के ऊपर है, और जिसको भाई दर्शाया है हमारे सेक्टर ने काफ़ी बखूबी। तो जब तुम फिल्म देखोगे ना तुम्हें थोड़ी अजीब सी लगेगी। स्टार्टिंग में तुम बोलोगे अबे स्टोरी चल रही है, कभी पोएट्री गाने लग जाते हैं, कभी गाते गाते स्टोरी बता रहा है। सो ये फिल्म भाई काफ़ी अजीब तरीके से नरेट करी है इन्होंने, मतलब कि इस फिल्म को इसने है ना बोल के नहीं सुनाया, गा के सुनाया है इस फिल्म को। काफ़ी यूनिक स्टाइल लगा मुझे ये पहली फिल्म। अरे भाई फिल्म की जो नरेशन है भाई वो काफ़ी अलग ही करी गई है। मतलब नॉर्मल फिल्मों में क्या होता है, एक लड़का बोलता है डायलॉग्स, फिर एक्ट्रेस बोलती है, फिर एक्टर बोलता है, फिर एक्ट्रेस बोलती है। लेकिन इस फिल्म में हमारा हीरो नरेशन भी कैसे दे रहा है, गा के दे रहा है भाई, पोइट्री गा रहे हैं, गाना गा रहे हैं, और बातें भी भाई साइड टू साइड, फिर एक सीन में बातें चल रही है और पीछे पोइट्री चल रही है। मतलब पूरा फील हो रहा है कि ये म्यूजिक के ऊपर नहीं बनी, म्यूजिक के अंदर फिल्म डाली है इन्होंने थोड़ी सी। तो इतना पागलपन है इस फिल्म के अंदर, सॉरी बायोपिक के अंदर। अगर तुमने ये मूवी अभी तक नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, देख सकते हो तुम टिकटॉक बूम करके। और मैं बोलूँगा कुछ लोगों को यार ये थोड़ी अजीब सी लगेगी, कंफ्यूजिंग भी लगेगी, कुछ लोग सोचेंगे यार एक अजीब सी मूवी कैसी बना दी, लेकिन मैं बोलूँगा यार किसी की बायोपिक के ऊपर है, एक बार इसको पूरी देखने की कोशिश करो। मैं फोर्स तो क्या ही करूँगा किसी को, कोशिश करो एंड तक, तब तुम्हें समझ आएगा ये एक आर्टिस्ट था भाई जिसने अपनी ट्वेंटीज़ एज पूरी की पूरी भाई 20 से 30 की एज तो भाई समझ लो इसने खाई है, मतलब धक्के ही खाए हैं इसने खतरनाक वाले। और जब इसने सक्सेस इसकी आनी चालू हुई थी 30-32 में, तब इसने अच्छे अच्छे गाने दिए। लेकिन एक दुख की बात ये भी थी कि इसका भाई 36 साल की उम्र में देहांत भी हो जाता है भाई हमारे इन आर्टिस्ट का। लेकिन चलो कोई नहीं यार, एक अच्छी बात यह है कि इन्होंने आए, अपना नाम बनाया, अपनी मेहनत दुनिया में दिखाई है, और इनकी बायोपिक से ये काफ़ी कुछ यार तुम सीख के जाओगे, बहुत चीज़ें सिखाई हैं। तो I hope तुम्हें ये मूवी और ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होंगी, और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई मूवी के साथ या नई अनाइम के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टाटा बाय बाय।